नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel objective centre पर। इस वीडियो में हम लोग BARC से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं। ये क्वेश्चन हमारा हिंदी और इंग्लिश दोनों में है, आप लोगों की मांग के अनुसार बनाया गया है, क्योंकि पिछला जितना भी वीडियो आ रहा था ज़्यादातर हिंदी में आ रहा था, तो बहुत से लोग कमेंट कर रहे थे सर हमको इंग्लिश में चाहिए, तो अब हिंदी और इंग्लिश दोनों आ गया है। तो इस वीडियो को आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, Bhabha atomic research centre is situated in. Bhabha परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, हैदराबाद। तो देखिए जो BARC है यह आपका पड़ता है मुंबई। मुंबई के कहाँ पर? ट्राम्बे में। तो ट्राम्बे जो कि आपको मुंबई में पड़ता है, उसी जगह पर भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र यानी कि भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर स्थित है। अब दूसरा क्वेश्चन है, the period of revolution of a geostationary satellite is. भूस्थिर उपग्रह का परिक्रमण काल कितना होता है? तो देखिए जो भूस्थिर उपग्रह होता है या पृथ्वी के सापेक्ष अगर जो गति रहती है वह कांस्टेंट रहती है, यानी कि जितना चक्कर पृथ्वी लगाएगा उतना चक्कर ये भी लगाता है अपनी धुरी पे। तो ये होता है 24 घंटा। तो 24 घंटा यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा कि भूस्थिर उपग्रह का परिक्रमण काल 24 घंटे होता है। तो यहाँ पर 2 का ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब है हमारा तीसरा question, in which year was the Indian Space Research Organisation ISRO, जिसे शॉर्टकट में कहते हैं, फाउंडेड। निम्न में से किस वर्ष भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान इसरो की स्थापना हुई थी? तो देखिए जो इसरो थी इसकी स्थापना 15 अगस्त 1969 में हुआ था। तो 1969 यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर भी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा कि 15 अगस्त 1969 में हुआ था। चौथा क्वेश्चन है यहाँ पर, an astronaut is outer space is observe sky as. एक अंतरिक्ष यात्री को बाहरी अंतरिक्ष से आकाश कैसा दिखेगा? तो देखिए जो अंतरिक्ष यात्री रहता है उसको बाहरी अंतरिक्ष से जो आकाश दिखता है वह काला दिखता है। तो यहाँ पर इसका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि an astronaut in outer space will observe sky as black. तो यहाँ पर इसका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। पांचवा क्वेश्चन है, what is the full form of ISRO. ISRO का पूरा नाम क्या है? ऑप्शन है Indian Scientific Research Institute, International Space Research Institute, International Cells Research Institute और इसके बाद डी है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। तो आपको पता होगा कि जो इसरो है इसका फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान, और इसकी स्थापना 15 अगस्त 1969 में हुआ था।
छठा क्वेश्चन है, which of these Indian satellite TV programs is used for long distance telecommunication. निम्न में से कौन सा भारतीय उपग्रह टीवी कार्यक्रम के लिए लंबी दूरी के दूरसंचार हेतु प्रयोग किया जाता है? इनसैट ए, आर्यभट्ट, भास्कर, रोहिणी। तो जो दूरसंचार उपग्रह था जो टीवी कार्यक्रमों के लंबी दूरी के लिए यूज किया जाता था वह था इनसैट ए। तो इनसैट ए यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और ऐसे वीडियो अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप लोगों को शेयर करना है, सपोर्ट करना है। कम से कम 24 आवर के अंदर 2000 व्यूज आपको करना है, तभी आप लोग समझ लीजिए हमारा मेहनत यहाँ पे सफल होगा। क्योंकि हम भाई मेहनत करें कम से कम आप लोग ये भी तो पता चले कि आप लोग देख रहे हैं, वरना हम इतना मेहनत करें और आप लोग देखें नहीं तो भी ठीक नहीं है ये। तो अब सातवां क्वेश्चन है, to an astronaut sky appear. एक अंतरिक्ष यात्री को आकाश दिखाई देता है। White, rich blue, light blue, dark. तो जो अंतरिक्ष यात्री रहता है उसको आकाश जो होता है वह डार्क या अंधेरा या काला दिखाई देता है। तो यहाँ पर अंधेरा या डार्क करेक्ट हो जाएगा। ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है। आठवां क्वेश्चन है, what is supernova. Supernova क्या है? तो देखिए जो सुपरनोवा रहता है यह एक प्रकार का मृत तारा है, यानी कि ए डाइंग स्टार, एक मृत तारा है सुपरनोवा। अब नौवां क्वेश्चन है, who propounded the possibility of placing communication satellite in geosynchronous orbit for the first time. किसने पहली बार जियोसिंक्रोनस परिक्रमा में दूरसंचार उपग्रह स्थापित करने की संभावना जताई थी? Edwin P Hubble, William Herschel, Arthur C Clarke और है पियर लेप्लेस। तो देखिए जिसने पहली बार जियोसिंक्रोनस परिक्रमा में दूरसंचार उपग्रह स्थापित करने की जो संभावना जताई थी वह आर्थर सी क्लार्क थे। तो यहाँ पर इसका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, आर्थर सी क्लार्क। अब है हमारा 10 नंबर का question, which space vehicle put man on the moon first time. किस अंतरिक्ष यान ने मानव को पहली बार चांद पर उतारा था या पहुंचाया था? ऑप्शन है अपोलो, चैलेंजर, कोलंबिया, एक्सप्लोरर। तो देखिए जिस अंतरिक्ष यान के द्वारा मानव पहली बार चांद पर पहुंचा था उस अंतरिक्ष यान का नाम अपोलो था। तो अपोलो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लग रहा हो वीडियो को ज़रूर लाइक करें। 11 नंबर क्वेश्चन है, which is the latest satellite of Indian placed in the geosynchronous orbit. हाल ही में कौन सा उपग्रह भूसमकालिक कक्षा में स्थापित किया गया है? तो जो हाल ही में किया गया था ये था इनसैट 3A।
अब है 12 नंबर का question, Saha Institute of Nuclear Physics is situated is. Saha परमाणु विज्ञान संस्थान कहाँ पर स्थित है? मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, न्यू दिल्ली। तो देखिए जो साहा परमाणु विज्ञान संस्थान है यह पड़ता है कोलकाता में। दोस्तों जितने भी आपका संस्थान है, चाहे वह परमाणु से संस्थान हो, चाहे वह चिकित्सा संबंधित संस्थान हो या न्यूक्लियर संबंधित संस्थान हो, जितने भी हैं उसका हमने एक अलग से वीडियो बनाया है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप वहां से देख सकते हैं, या आप हमारे दूसरे चैनल objective GK channel को ज्वाइन कर लें, उस चैनल पर आपको मिल जाएगा video, link description box में दिया गया है, वीडियो का भी और चैनल का भी, तो उसे आप लोग ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को देख लें। वहाँ पर डेली थ्योरी का वीडियो डाला जाता है, तो आप लोग उसे ज़रूर देखें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और उसे आप लोग शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि वहाँ पर थ्योरी रहता है कि जितने भी परमाणु अनुसंधान केंद्र हैं वहाँ पर सब आपको डिटेल में बताया गया है। 13 नंबर क्वेश्चन है, what is the name given to Indological research satellite METSAT launched in 2003? 2003 में लॉन्च हुए भारतीय मौसम अनुसंधान उपग्रह का नाम क्या था? ऑप्शन है Aryabhata first, Kalpana first, Bhaskar first, Vikram first. तो जो 2003 में लॉन्च हुआ था वह भारतीय मौसम अनुसंधान उपग्रह जो था उसका नाम था कल्पना फर्स्ट। तो यहाँ पर इसका भी आंसर करेक्ट हो जाएगा। 14 नंबर का क्वेश्चन है, what is the name given to India lunar mission? Bharat के चांद मिशन को क्या नाम दिया गया है? Vikram first, Kalpana second, Chandrayaan first, INSAT 5। तो आपको पता होगा कि जो चांद मिशन पर भेजा गया है वह हमारा चंद्रयान है, तो चंद्रयान यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। 15 नंबर क्वेश्चन है, geostationary satellite revolves at. भूस्थिर उपग्रह जो होता है यह घूमता है। तो देखिए जो भूस्थिर उपग्रह होता है यह एक फिक्स ऊंचाई पर घूमता है, और यह कितनी ऊंचाई पर घूमता है? तो यह 36,000 किलोमीटर की ऊंचाई पर फिक्स होता है। तो यहाँ पर ये इसका हाइट फिक्स होता है। तो यहाँ पर हो गया ऑप्शन नंबर बी, जो भूस्थिर उपग्रह घूमता है यह 3600 किलोमीटर की ऊंचाई पर फिक्स होता है इसका हाइट, और वहीं पर घूमता है। अब है 16 नंबर का question, the process in which nitrogen is released into the atmosphere is. Nitrogen के वातावरण में छोड़े जाने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो देखिए नाइट्रोजन को वातावरण में छोड़े जाने की जो प्रक्रिया होती है यह कहलाता है डीनाइट्रिफिकेशन। तो डीनाइट्रिफिकेशन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब है 17 नंबर का question, a nuclear power station is located at. परमाणु ऊर्जा स्टेशन कहाँ पर स्थित है? तो देखिए जो परमाणु ऊर्जा स्टेशन है ये आपका तारापुर में है एक, तो यहाँ पर इसका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों जितने भी हैं परमाणु अनुसंधान केंद्र और ये स्टेशन जितने भी हैं उसका वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो उसे आप लोग ज़रूर देख लें वीडियो ख़त्म होने के बाद। 18 नंबर क्वेश्चन है, who regulates the slots where the geosynchronous satellite should be placed. भू समकालिक उपग्रहों को स्थापित करने की जिम्मेदारी किसकी है? UN secretary general, international telecommunication union, NASA, फिर है ग्लूकोस्मोस। तो देखिए जो भू समकालिक उपग्रहों को स्थापित करने की जो जिम्मेदारी होती है वह इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन की होती है, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ का होता है। यहाँ पर इसका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों यह इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। 19 नंबर का क्वेश्चन है, Indira Gandhi centre for atomic research is situated in. तो सिचुएटेड इन यानी कि इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? तो ये जो इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र है यह पड़ता है कलपक्कम में। तो यहाँ पर इसका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र कलपक्कम में पड़ता है। तो जितने भी परमाणु अनुसंधान केंद्र है उसका वीडियो आप लोग जरूर देख लीजिएगा इस क्वेश्चन के बाद। 20 नंबर का क्वेश्चन है, who was the first person to set foot on the moon. किस व्यक्ति ने चांद पर पहला कदम रखा था? तो ये बहुत आसान सा क्वेश्चन है, आप लोगों को पता होगा कि नील आर्मस्ट्रांग। यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, और जिन लोगों ने हमारे नए चैनल Objective GK को नहीं सब्सक्राइब किया है वो लोग ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, और वहाँ पर BARC से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट थ्योरी का वीडियो डाला जा रहा है, तो उसे आप लोग ज़रूर देखें। तो जिन लोगों ने इस वीडियो को शेयर नहीं किया अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, और इसको कम से कम आप लोग 24 घंटे के अंदर 200 लाइक ज़रूर कर दें वीडियो को, और कम से कम 2000 व्यूज इससे आप लोग देख लें 24 घंटे के अंदर, ताकि हमारा मनोबल बढ़े कि हाँ हम जितना मेहनत कर रहे हैं उसी हिसाब से आप लोग देख भी रहे हैं। तो हमारा और भी वीडियो बनाने का मन करेगा हिंदी और इंग्लिश में, तो इसे आप लोग ज़रूर सपोर्ट करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.